नमस्कार प्यारे साथियों, मैं हिंदी व्याख्याता कविता सोरान आज के इस नए वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। जैसा कि आप थंबनेल में देख रहे हैं, आज की हमारी बातचीत रहेगी कि Government Job इतनी भी मुश्किल नहीं है। यानी कि अगर आप मेहनत करते हो वास्तव में जी जान लगाकर, तो साथियों कहने को कह देते हैं कि आज के समय में Government Job लगना एक बहुत ही हार्ड काम है, बहुत ही मुश्किल काम है। लेकिन साथियों आप देखते हो कि लाखों में स्टूडेंट तैयारी करते हैं, लेकिन फिर भी मेरिट इतनी ऊंची नहीं जाती है। आप देखते हो सत्तर से अस्सी के बीच में, ज़्यादातर तो साठ और सत्तर के बीच में ही रह जाती है प्रतिशत की बात करें तो, नहीं सत्तर और अस्सी के बीच तो बहुत कम जाती है मेरिट। तो साथियों फिर इतने स्टूडेंट तैयारी करते हैं लाखों में और हज़ारों में वैकेंसी निकलती है, तो फिर इतना क्यों? सभी स्टूडेंट सभी अच्छी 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 से अच्छी कोचिंग में पढ़ते हैं, अच्छी से अच्छी ऑनलाइन ऑफलाइन कोचिंग करते हैं। किसी भी विद्यार्थी को कोई भी बुक बता देता है, वो बुक ला के भी खूब तैयारी करते हैं, फिर भी मेरिट ऊंची क्यों नहीं जाती साथियों? तो इसके पीछे इतनी मुश्किल नहीं है साथियों। मेरे कहने का मतलब यही है कि अगर मैंने घर पे रह के तैयारी करके और मैं लग सकती हूँ साथियों, तो मैं मानती हूँ कि इतनी मुश्किल नहीं। जब तक मैं नहीं लगी थी तब तक मुझे भी यही लगता था कि मैं पिछले आठ नौ साल से तैयारी कर रही हूँ और पूरी मैं मेहनत कर रही हूँ और फिर भी मेरा चयन नहीं हो रहा है, तो मेरी किस्मत ख़राब है, ऐसा मेरा मानना था साथियों। लेकिन जब हम खुद का आत्म मूल्यांकन करते हैं और हम बाकी के विद्यार्थियों की भी देखते हैं साथियों, चाहे कहने को कोई कुछ भी कह दे कि आजकल पेपर लीक हो जाते हैं या फिर ओ एम आर शीट भर दी जाती है या फिर डमी कैंडिडेट बिठा दिए जाते हैं, कहने को चाहे हम कुछ भी कह दें साथियों, लेकिन जो विद्यार्थी वास्तव में मेहनत करता है ना, उसकी, उसका चयन होता है साथियों। मेरा ये मानना है, क्योंकि जिस, जिस अब की बार मैंने एग्ज़ाम दिया है तो साथियों उस टाइम भी पेपर भी लीक हुआ है, डमी कैंडिडेट भी बैठे हैं, सारा काम हुआ है साथियों, फर्जी डिग्रियाँ भी लगी हैं, सब कुछ होता है, हर भर्ती में होता है, किसी भर्ती में ओपन हो जाता है, किसी भर्ती में ओपन नहीं होता है, लेकिन साथियों होता सभी भर्तियों में है ये तो। लेकिन फिर भी अगर मेरा चयन हो सकता है तो मेरा मानना है साथियों इतना भी मुश्किल नहीं है, क्योंकि अब जैसे कि बहुत सारे विद्यार्थी कह देते हैं, ज़्यादातर मैं कमेंट्स में देखती हूँ कि पढ़ने में मन नहीं लगता है या फिर तैयारी तो करते हैं नींद आती है। तो साथियों आप जब अपने मन को ही कंट्रोल नहीं कर सकते तो फिर आप हम दूसरे दूसरे लोगों से उम्मीद कर लेते हैं कि वो हमारे अकॉर्डिंग व्यवहार करें, हम जैसा चाहते हैं वैसा वो हमारे साथ व्यवहार करें, वैसा वो हमारे लिए बोलें, वैसा वो हमारे लिए करें। तो साथियों जब हमारा मन ही हमारे वश में नहीं है, हम अपने मन को वश में नहीं कर सकते, तो दूसरे से हम कैसे उम्मीदें कर सकते हैं। तो साथियों मैंने इसके लिए एक संकल्प लिया था। एक संकल्प आपको भी लेना होगा साथियों, अगर सफल होना है तो। वरना देखो साथियों, मन तो किसी का नहीं करता। आप ही बता दीजिए किसका मन करेगा सारे दिन किताबों के बीच में बैठे रहने का। मन मेरा भी नहीं करता था, मन करता था कि सोई रहूँ। और जब एग्ज़ाम हुआ उससे पहले जून, जुलाई, अगस्त में इतनी भयंकर गर्मी पड़ती है साथियों, एक पंखे के नीचे बैठा रहना, तपना, मुझे भी दूभर लगता था। मेरा भी मन करता था कि कूलर चले, मैं भी पानी डाल के ठंडे ठंडे कूलर की हवा में सो जाऊँ। बिल्कुल मन नहीं करता साथियों, किसी का नहीं करता, लेकिन मन को कंट्रोल में करना पड़ेगा अगर आप तैयारी करते हो तो। अब बहुत सारे स्टूडेंट का ये रहता है कि हमारा मन कंट्रोल नहीं होता, हमें घर वाले ताने देते हैं, हमें घर वाले ये बोलते हैं। तो देखो साथियों, आपको सफल होना है तो आपको इन बातों को नज़रअंदाज करना ही पड़ेगा। आपको अपने मन को वश में करना पड़ेगा साथियों। अगर आपने मन को वश में कर लिया है तो फिर आप सफल हो सकते हैं, आपको कोई नहीं रोक सकता। तो मैंने एक संकल्प यही लिया था सबसे पहले कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपने साथियों मन, एक कबीर जी का दोहा है, मन के मते ना चालिए, मन के मते अनेक। तो हमारा मन जो है वो हमेशा सुख सुविधा चाहता है। जब भी हमें थोड़ा सा जोर आता है बैठे बैठे पढ़ने में तो मन करता है तो लेट कर पढ़ ले, या फिर मन कोई बहाने बनाता है कि बहुत देर हो गया पढ़ते हुए, बहुत देर हो गई पढ़ते हुए, या फिर गर्मी लग रही है, यानी हमारा जो मन है वो अपने आप बहाने खोजने लगता है बचने की। और साथ ही हम मन के मते चाल चल पड़ते हैं तो फिर वहीं हम अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे होते हैं साथियों। तो आपको संकल्प ये करना है कि जब तक सफल नहीं हो जाते हैं तब तक साथियों आपको ना ही तो गर्मी का पता चलना चाहिए, ऐसा बना लीजिए अपने शरीर को कि हमें गर्मी लग रही है, ना ही आपको लोगों की बातों का फ़र्क पड़ना चाहिए साथियों, बिल्कुल भी नहीं पड़ना चाहिए। आपको कोई कुछ कहता भी है, सुनता भी है तो साथियों आपको एक कान से सुन के दूसरे से निकाल देना है, उसको बीच में मस्तिष्क में अटकाना नहीं है उस बात को। क्या होता है कि हम कहते तो ये हैं कि एक कान से सुनते हैं, एक से निकाल देते हैं, लेकिन वो एक कान से होकर दूसरे कान से निकलने से पहले साथियों वो मस्तिष्क में जाती है और वो वहीं रुक जाती है, चाहे हम कितनी भी कोशिश कर लें। लेकिन साथियों हमें कोशिश पूरे जी जान लगा कर करनी होगी कि हम मस्तिष्क में उस बात को अटकने ना दें, इस कान से सुनिए उस कान से निकाल दें, या फिर ऐसे कर लें जैसा कि मैं करती थी साथियों। मैं सारा दिन कानों में बाहर काम करते हुए मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ, फ़ोन से कनेक्ट करके ब्लूटूथ से, और मैं कानों में लीड डाल के रखती थी अपने। जब कहीं भी बाहर जाती थी तो काम करने के लिए घर से बाहर निकलती थी तो वहाँ भी मैं कोई मुझे बोलता भी था तो मैं उसको अगर थोड़ा बहुत कानों में पड़ भी जाता था तो मैं उसको अनसुना कर देती थी कि मुझे सुनाई नहीं दे रहा, मैं कानों में ऐसे इशारा कर देती कि मैंने कानों में लीड डाल रखी है। तो साथियों मन को कंट्रोल में करना, मैं ऐसा करती थी तो लोग कहते भी थे हमारे आस पड़ोस के कि क्या सारे दिन पढ़ती रहती है, कितने साल हो गए पढ़ते हुए और सारे दिन लगी रहती है, ऐसे तो, तो तुझे सुनना बंद हो जाएगा, ऐसे हो जाएगा। तो साथियों लेकिन मैंने एक संकल्प कर रखा था कि अब की अब की बार नहीं तो फिर कभी नहीं हो पाएगा मेरा, अभी नहीं तो कभी नहीं। मैंने लाइन लिख रखी थी, सुबह शाम लिख लेती थी कि अभी नहीं तो कभी नहीं, यानी मैंने ये लास्ट मौका समझ कर तैयारी की थी साथियों, और अपना सौ प्रतिशत दिया था, पूरे समर्पित होकर पढ़ाई की थी साथियों। ना बहुत अधिक सामग्री इकट्ठी की थी, ना मैं ये देखती थी यूट्यूब पर मैं साथियों कभी कोई यूट्यूब पर मोटिवेशन का वीडियो कभी नहीं सुनती थी साथियों, सिर्फ और सिर्फ मैं पढ़ाई के ही वीडियो सुनती थी, क्योंकि साथियों मोटिवेशन हमारा आंतरिक काम करता है, बाहरी मोटिवेशन कभी काम नहीं करता। आप आज एक वीडियो सुन लो, आप आज या कल दो दिन पढ़ सकते हो मोटिवेशन वीडियो सुन लो, इससे अधिक नहीं। अगर आपका आंतरिक मोटिवेशन जाग जागृत है, आपको वास्तव में ज़रूरत है साथियों, तो आपको मोटिवेशन की आवश्यकता नहीं है। हमारा जो मोटिवेशन है वो हमारी फैमिली होती है, हमारे माता पिता होते हैं, हमारे बच्चे होते हैं, और सबसे बड़ा हमारा मोटिवेशन होता है साथियों हमारी परिस्थितियाँ। मोटिवेशन की कहीं भी आवश्यकता नहीं होती है तैयारी करने के लिए, सिर्फ और सिर्फ आवश्यकता होती है तो अनुशासन की होती है। हमें अनुशासन में बंद कर तब तैयारी करनी होती है साथियों, मन के मते चलकर कभी भी तैयारी नहीं हो सकती है। अब कुछ विद्यार्थी कहते हैं कि मन नहीं करता, मन नहीं करता तो छोड़ दीजिए साथियों, कोई ज़बरदस्ती थोड़ी ना है कि आपको पढ़ना ही है। अगर पढ़ने का मन करता है तो ही तैयारी कीजिए, मन नहीं करता है तो साथियों कभी सफलता नहीं मिलेगी। ऐसे किताबों में क्यों तो अपनी आंखें ख़राब करो, क्यों सारा दिन अपना ऊर्जा वेस्ट करो, क्यों टाइम वेस्ट करो, अपना कोई और काम देख लो साथियों। ये तो आपको भी पता है कि काम करे बिना तो काम चलने वाला है नहीं। तो साथियों अगर आपको सफल होना है तो या तो अब आठ से दस महीने अपने सुख सुविधाओं को, चैन को त्याग कर, गर्मी सर्दी को भूल कर, भूख प्यास को, परिवार को, समाज को, रिश्तेदारी को भूल कर, या तो आठ से दस महीने अब एकांतवास में जी लीजिए साथियों, या फिर वही रिश्तेदारी रहेगी, वही घर परिवार के लोग रहेंगे, वहीं आपका रहना भी दूभर हो जाएगा अगर आप कामयाब नहीं हुए समय रहते तो। क्योंकि साथियों दिन भर दिन भर बहुत मुश्किल होती जा रही है। आप देखते हो हर क्षेत्र में, हर क्षेत्र जो है वो प्राइवेट होता जा रहा है, सरकारी जॉब बहुत कम बची हैं, और जो बची हैं साथियों उनमें अभी भी मौका है। आप तो ये लास्ट मौका मानकर तैयारी कीजिए साथियों, क्योंकि एक समय के बाद आप देख रहे हो हमारी राजस्थान में तो ऐसा ही हो रहा है कि हर सरकार पाँच साल में मुश्किल से एक भर्ती पूरी करवाती है, तो वो ये सरकार करवाएगी। तो आप अब अगर अब आप अपना समय बर्बाद कर रहे हो तो साथियों फिर आपका चयन कभी नहीं हो पाएगा। आप भी बस रोज़ाना यही बात याद रखिए कि अभी नहीं तो कभी नहीं, यानी आपके लिए लास्ट मौका होना चाहिए साथियों, या तो इस पार या उस पार। और आपका मन नहीं करता है तो साथियों आप कहीं भी चले जाइए, कोई भी काम कर लीजिए, ये तो आपको भी पता है। खास करके लड़कों से कहना चाहूँगी, आजकल आप देख रहे हो कि Government Job के बिना तो शादी होना भी बहुत मुश्किल हो जाता है, और लड़कियाँ कुछ ज़्यादा पढ़ रही हैं, लड़कियाँ नौकरी भी लग जाती हैं। तो नौकरी लगने के बाद साथियों ये नहीं होता है कि वो खुद नौकरी लगी हों और एक बिना नौकरी वाले लड़के से शादी कर लें। ऐसा आप देख रहे हो समाज में हो रहा है, लड़की जिस पोस्ट पे है उससे बड़ी पोस्ट का ही लड़का देखते हैं साथियों। तो उसके लिए आपको साथियों बहुत मन लगाकर तैयारी करनी होगी खूब। और बहनों से भी यही कहना चाहूँगी, चाहे बहनें शादी के बाद तैयारी कर रही हैं तो अगर आपका मन कर रहा है, आपका मन बस में है तो आप तैयारी कीजिए, मन बस में नहीं है तो मत कीजिए। जब आपका मन ही कंट्रोल में नहीं होगा तो आप तैयारी नहीं कर पाओगे। आपको कभी ताने देंगे घर वाले, कभी कुछ बोलेंगे, कभी आपको किसी की चिंता सताएगी, कभी आप कुछ, आपका मन कहाँ भटकेगा साथियों। अगर मन कंट्रोल में है तो ही तैयारी कीजिए, और मन कंट्रोल में है तो कोई बहुत मुश्किल या असंभव नहीं है साथियों Government Job. क्योंकि मैंने तो बस यही संकल्प लिया था कि अभी नहीं तो कभी नहीं, इस बार मुझे हर हाल में लोगों की सहानुभूति नहीं, मुझे लोगों की बधाई चाहिए। हर बार मुझे सहानुभूति मिलती थी, मैं भी यही कहती थी साथियों, मेरा भी यही विश्वास था कि ऐसा कहते हैं भगवान के घर देर है अंधेर नहीं, मेहनत की हुई आपके काम आती है, माँ सरस्वती कभी अपने ऊपर ऋण नहीं रखती। ऐसे वाक्यों से साथियों मेरा भी एक प्रकार से विश्वास उठ गया था। लेकिन जब इस बार मैंने वास्तव में मन लगाकर तैयारी की, मैंने नोट्स बनाए, मैंने बार बार रिवीजन किया, मैंने खुद पर विश्वास किया, मैंने अपने इष्ट देव पर विश्वास किया, मैंने इधर उधर की बातों से अपना ध्यान हटाया और एक संकल्प लिया कि मुझे इस बार एक सीट लेनी ही है। नींद में सो, सो सोए हुए भी यही वाक्य सुनाई देता था नेवरी सर का कि ले बनकर रहेंगे व्याख्याता, लेकर रहेंगे मोर। तो साथियों ये लाइन बार बार रात में नींद में सोए सोए भी सुनाई देती थी मुझे। इस लाइन ने भी बहुत मोटिवेट मोटिवेट किया मुझे। और साथियों ये मैंने संकल्प ले रखा था कि इस बार या तो मेरी नौकरी लग जाएगी, नहीं तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि साथियों मोटिवेशन जो है वो हमारी फैमिली हमारे लिए होती है। जैसे मेरे लिए मेरे बच्चे मोटिवेशन थे साथियों। मुझे लगता था कि मेरे बच्चों का, चलो मेरा तो हो गया कैसे भी करके काम चल रहा है, खाना मिल रहा है बस, लेकिन मेरे बच्चों का क्या होगा कि चलकर कैसे उनकी शिक्षा पूरी हो पाएगी, क्या उनको मैं करवा पाऊँगी, उनके लिए सोच सोच के साथियों वो मेरा मोटिवेशन थे। मैंने कभी मोटिवेशन वीडियो नहीं देखा। आपके बच्चे हों, आपके माता पिता हों, आपकी फैमिली हो, आपके लिए मोटिवेशन आपकी परिस्थितियाँ होती हैं साथियों। और परिस्थितियों पर ही निर्भर करता है कि हम कितनी तैयारी करेंगे, हमारा मन तैयारी में लगेगा या नहीं लगेगा। तो साथियों अपने मन को कंट्रोल में कीजिए। सबसे पहले तो यही कहना चाहूँगी, बार बार आपसे यही कहती हूँ, मन को आपको अपने मन को वश में करना ही पड़ेगा अगर तैयारी कर रहे हो तो। इसका कोई इलाज नहीं है। और फिर बाकी कल की वीडियो में बताया था आपकी समस्या का जो है वो समाधान आप ही के पास है। बार बार किसी से अपनी समस्या का जिक्र ना करें, लोग मजाक ही बनाते हैं साथियों, किसी को सहानुभूति नहीं होती है। एक बार आपके आगे सहानुभूति जता देते हैं, पीछे से जाकर मजाक ही बनाते हैं कि सारे दिन अपनी समस्याओं का रोना रोते रहते हैं, लिए बैठे रहते हैं। तो मेरी ये सलाह मानिए, आपकी बड़ी बहन हूँ इसके नाते, या फिर साथियों कुछ भी मान लीजिए, लेकिन एक तो अपनी समस्याओं का बार बार किसी के सामने जिक्र मत कीजिए, और दूसरा साथियों एक संकल्प ले लीजिए कि इस बार मुझे एक सीट पक्की लेनी ही है अपनी। अगर सफलता चाहिए तो, नहीं तो आपको भी पता है साथियों काम तो आपको करना पड़ेगा। अगर कल को कहीं प्राइवेट नौकरी करोगे तो छः से सात घंटा साथियों एकदम खींच के लेंगे आपको प्राइवेट स्कूलों में। रुपये क्या देंगे साथियों, सात से आठ दस हज़ार रुपये तो बहुत मुश्किल से देते हैं साथियों यहाँ, क्योंकि आपको पता है बेरोज़गारी कितनी बढ़ गई है। तो चार पाँच चार पाँच हज़ार, क्योंकि मैंने खुद प्राइवेट नौकरी की है साथियों। 2015 में मैंने पहली बार ज्वाइन किया था जब मेरा बेटा एक साल का था, छोटे वाला, सिर्फ और सिर्फ चार हज़ार रुपये देते थे साथियों। और बाद में साढ़े चार करके लास्ट साल सत्रह में जब मैंने छोड़ा था स्कूल, अठारह में तो पाँच हज़ार रुपये दे रहे थे साथियों। और वो तो गांव का स्कूल था, वहाँ बच्चे भी कम थे। अगर कोई शहर में स्कूल होता है आजकल तो कितना डिसिप्लिन होता है वहाँ, और कितना मतलब प्रिंसिपल वो सारा दिन एक प्रकार से टॉर्चर करते हैं प्राइवेट स्कूल के टीचरों को, इतना काम में लेते हैं वो हद से ज़्यादा, और सैलरी के नाम पर साथियों बहुत कम मेहनताना मिलता है। तो इससे अच्छा है आप एक बार दस बारह महीने, दस महीने, बारह महीने, आठ महीने साथियों खूब जी जान लगाकर मेहनत कर लीजिए, आपके आगे की ज़िंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी। इससे अच्छा आपके लिए आप आगे की अपनी ज़िंदगी के बारे में कल्पना कीजिए साथियों कि जब आपका, आप इतनी अच्छी तैयारी कीजिए कि आपको एक प्रकार से ये चाव रहे कि कब मेरा पेपर होगा, कब मेरा पेपर होगा। और जब पेपर हो तो आप वास्तव में बहुत अच्छा अपना जो इतना दिन तैयारी कर रहे हो उसका बहुत अच्छा आप वहाँ दे पाओ अपनी प्रेजेंट कर पाओ अपने आप को खुद को, फिर आपको परिणाम का वेट रहे और जब परिणाम आए साथियों तो आपको अपना रोल नंबर दिखाई दिया पीडीएफ में और आप कितना खुश होकर घर वालों को बताओ। ऐसी कल्पना कीजिए साथियों, वो आपके लिए मोटिवेशन का काम करेगा। जब आप एक स्कूल में जाओगे, आप ज्वाइन करोगे और आप बच्चों को पढ़ाओगे, आपके परिवार का भी बहुत अच्छी, आपके परिवार का भी भविष्य सुधर जाएगा, आपका भी सुधर जाएगा। तो साथियों देखो, अब कुछ पाने के लिए वो कहते हैं ना, कुछ खोना तो पड़ता है। अब आपको सुख चैन खोना पड़ेगा, सुख चैन गंवाओगे कुछ दिन के लिए, मेहनत करोगे साथियों, देखिए कल को पैसे भी तो कितने मिलेंगे, कितना सम्मान करेंगे लोग आप। अब मैं खुद की देखूँ तो घर पे तो जहाँ इंसान भी नहीं समझा जाता था, और अब जब स्कूल में जाते हैं तो सारे दिन इतनी रिस्पेक्ट साथी टीचर करते हैं, स्टाफ करता है, इतनी रिस्पेक्ट बच्चे करते हैं। तो साथियों एक बार तो विश्वास ही नहीं होता कि क्या हम वही लोग हैं जो क्या हम इतने सम्मान के लायक थे, लेकिन साथियों थे तभी मिल रहा है। और जबकि घर में तो एक इंसान भी नहीं समझा जाता था, कुछ ही नहीं समझते थे, लेकिन जब जिस जिस सम्मान के हम लायक थे, जिसके काबिल थे साथियों, जैसे हमारे कर्म थे वो हमें मिल गया। आज बच्चे भी इतना प्रेम करते हैं, स्कूल के इतना सम्मान करते हैं, साथ ही स्टाफ कहीं भी जाओ साथियों एक अलग ही सम्मान मिलता है। जब व्यक्ति सफल हो जाता है तो हर व्यक्ति सम्मान की दृष्टि से देखता है, हर व्यक्ति कदर करता है। और जब तक असफल होते हैं तब तक साथियों चाहे कितना भी लोगों का भला कर लो, कितना भी किसी के लिए कुछ भी कर लो, बस वही नज़रिया वही रहता है लोगों का कि ये तो किसी काम के हैं ही नहीं। तो साथियों काम करे बिना तो काम चलेगा नहीं, ये तो आपको भी पता है। कल को कोई ना कोई काम तो करना पड़ेगा साथियों, कहीं भी चले जाना, आप नौकरी नहीं लगोगे तो ज़िंदगी को चलाने के लिए, गुजर बसर करने के लिए, हालांकि अभी आपके माता पिता होंगे, आपको खर्चा पानी मिल रहा होगा, लेकिन कल को साथियों भविष्य में आगे आपको खुद भी कमाना पड़ेगा। तो कहाँ क्या कमाओगे आप, सात सात आठ आठ घंटे, दस दस बारह बारह घंटे भी लोग काम में लेंगे और पैसे बहुत कम मिलेंगे साथियों। आप भविष्य की सोचकर ही कुछ दिनों के लिए खूब जी जान लगाकर मेहनत कर लीजिए साथियों, इतनी मुश्किल भी नहीं है Government Job. बस एक संकल्प ले लीजिए कि मुझे इस बार हर हाल में एक सीट लेनी है, तो आपका एक संकल्प ही साथियों आपको सफलता दिला देगा। और वैसे अगर आप बहाने खोजोगे तो बहुत सारे बहाने मिल जाएंगे साथियों मेहनत ना करने के तो, और एक वजह ही काफ़ी है साथियों आपको सफलता दिलाने के लिए और मेहनत करने के लिए, प्रेरित करने के लिए। तो आज के वीडियो में इतना ही साथियों, एक संकल्प ले लीजिए आज से, अभी से ही, और ख़ुद को झोंक दीजिए। धन्यवाद साथियों, जय हिंद, जय भारत।